तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Alok Industries LTD के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में हमें यहाँ पर भले ही गिरावट देखने को मिल रही हो, बट वो दिन दूर नहीं है जब स्टॉक में काफ़ी तगड़ा मुनाफा हम कमा सकते हैं। तो जल्द ही वो दिन भी आने वाला है। और देखा जाए तो Alok Industries में यहाँ पर आज गिरावट थी, बट जो लेवल्स आपके साथ में आज शेयर करने जा रहा हूँ उन लेवल्स को अगर देखोगे तो बिल्कुल आप इसमें पॉजिटिव हो जाओगे स्टॉक को लेकर, क्योंकि आने वाले टाइम में ये स्टॉक काफ़ी तगड़े रिटर्न दे सकता है। So guys, Alok Industries LTD एक दमदार स्टॉक है और मुकेश अंबानी का काफ़ी बड़ा हाथ है इसके पीछे, और बिल्कुल ये स्टॉक रिटर्न्स देगा ही देगा। सो Alok Industries के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और काफ़ी कुछ बातें करेंगे। और गाइस वीडियो को स्टार्ट करूं उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस आज बात करने वाले हैं हम Alok Industries LTD के बारे में और इसके करंट प्राइस की अगर मैं बात करूँ, कहाँ पे स्टॉक ने क्लोजिंग आज दी है, पच्चीस रुपये चालीस पैसे के प्राइस पे आज स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। और साथ ही गाइस अगर बात करूँ, पैंतीस पैसे तक स्टॉक गिर गया है, पैंतीस पैसे तक स्टॉक गिर गया है और 1.36% के हिसाब से स्टॉक में गिरावट है। तो गिरावट है तो कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं अब लेवल्स आपके साथ शेयर करूँगा। इफ़ अगर आप एक बिगिनर हो तो वीडियो को एंड तक देखो, क्योंकि इससे बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको कहीं नहीं मिलेंगी Alok Industries में भी। और जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं उन्हें भी आप अगर देखोगे तो तब आपको तब भी लगेगा कि हाँ Alok Industries में अब दम है। सो गाइस अब बात करते हैं हम वन वीक के चार्ट फ्रेम पर कि Alok Industries में क्या कुछ हो सकता है। तो गाइस वन वीक के चार्ट फ्रेम पर देखा जाए तो Alok Industries में कुछ लेवल्स ऐसे हैं जिनकी वजह से हम बिल्कुल इसमें पॉजिटिव रह सकते हैं। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में हमें काफ़ी अपसाइड डाउन्स देखने को मिले थे और यहाँ पर से कई बार इस लेवल इस लेवल से कई बार इसे रिजेक्शन मिला है इस लेवल से। तो इस लेवल को अगर देखा जाए तो हम वेट कर रहे थे ब्रेकआउट का, तो एक फॉलिंग वेज जैसा सिनेरियो यहाँ पर बन रहा था, एक फॉलिंग वेज जैसा पैटर्न बन रहा था और हमें ब्रेकआउट भी मिला हमें इस लेवल पे। इस लेवल पे ब्रेकआउट मिलने के बाद अच्छा खासा स्टॉक ने ऊपर की ओर मोमेंटम किया, बत्तीस रुपये तक गया भी था, फिर वहाँ से नीचे आया, फिर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर हमें मिला है ब्रेकआउट। तो यहाँ पर दो बार ब्रेकआउट मिला, एक बार यहाँ पर और एक बार यहाँ पर मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद तो अच्छे से बत्तीस रुपये तक स्टॉक गया था। तो यहाँ पर ब्रेकआउट अगर मिलेगा तो ये यहाँ पर से भी ऊपर जाने की पूरी एबिलिटी इसके अंदर है और यहाँ से भी ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा।
सो बढ़ते हैं आगे और देखेंगे कि इस लेवल पे यहाँ पर कहाँ पे हम बाय कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर भी आपको बाय तभी करना है जब ये सत्ताईस रुपये के लेवल को ब्रेक करें। अगर ये सत्ताईस रुपये के लेवल को मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर से स्टॉक नीचे आया था और यहाँ पर से स्टॉक फिर से नीचे आया, और अगर ये सत्ताईस के लेवल को ब्रेक कर देता है तो यहाँ पर से सीधा ये बत्तीस रुपये तक जाएगा ही जाएगा। बत्तीस रुपये तीस पैसे तक स्टॉक जाएगा ही जाएगा गाइस, अगर ये सत्ताईस रुपये के लेवल को ब्रेक कर देता है तो। सो अब बढ़ेंगे आगे और देखते हैं कि Alok Industries में क्या कुछ हुआ है। तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर देखा जाए एक रुपये दस पैसे तक स्टॉक गिरा है माइनस फोर पॉइंट फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से। और वही गाइस अगर बात करूँ एक महीने के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर आपको क्लियरली देखने को मिल जाएगा कि स्टॉक तीन रुपये पचानवे पैसे तक बढ़ा है 18.41 परसेंट के हिसाब से। तो बिल्कुल एक अच्छा पॉजिटिव यहाँ पर भी नज़र आ रहा है। और अब बढ़ेंगे आगे और देखेंगे छः महीने के टाइम फ्रेम पर क्या हुआ है। तो छः महीने के टाइम फ्रेम पर देखा जाए तो एक रुपये पैंसठ पैसे तक स्टॉक यहाँ पर गिरा है माइनस सिक्स पॉइंट टेन परसेंट के हिसाब से। और अब देख लेते हैं कहाँ पर स्टॉक ओपन हुआ, आज क्या कुछ हुआ है। ओपन हुआ था छब्बीस रुपये के प्राइस पे, हाई लगाया था छब्बीस रुपये पंद्रह पैसे का और लो लगाया था पच्चीस रुपये बीस पैसे का। मार्केट कैप देखा जाए तो बी बारह रुपये, सॉरी गाइस, बारह पॉइंट उनसाठ हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। और मार्केट कैप के हिसाब से क्लियरली पता चल जाता है कि एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है। सो गाइस अब बढ़ते हैं आगे और देखेंगे फिफ्टी टू वीक्स का हाई और क्या कुछ लो हमें देखने को मिल रहा है। तो हाई की अगर मैं बात करूँ तो बत्तीस रुपये पच्चीस पैसे का लो हमें देखने को मिल रहा है और यहाँ पर सॉरी गाइस हाई देखने को हमें मिल रहा है और वही हमारा फर्स्ट टारगेट हम रख सकते हैं। और लो की अगर बात करूँ तो अठारह रुपये सत्तर पैसे का लो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। सो अब बात करेंगे प्योट लेवल्स की। तो प्योट लेवल्स में अगर देखा जाए तो रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर छब्बीस रुपये पंद्रह पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल छब्बीस रुपये पचपन पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल छब्बीस रुपये पिचासी पैसे का दिख जाएगा। सपोर्ट लेवल्स की अगर मैं बात करूँ तो पच्चीस रुपये पैंतालीस पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल पच्चीस रुपये पंद्रह पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल चौबीस रुपये पचहत्तर पैसे का दिख जाएगा। सो गाइस अब बात करें अगर यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस की तो अच्छे खासे पॉजिटिव यहाँ पर यहाँ पर मोमेंट्स भी देखने को हमें मिल रहे हैं। थ्री इयर्स का पॉज यहाँ पर अगर देखूँ प्राइस परफॉर्मेंस 550 परसेंट के आसपास बढ़ा है और वन ईयर का देखा जाए 10.46 परसेंट का है और ईयर ऑन हाफ का 1.55 परसेंट के आसपास माइनस में है और थ्री मंथ्स का देखा जाए 5.19 परसेंट यहाँ पर प्लस में है और वन मंथ का 18.74 परसेंट प्लस में है और वन मंथ का वन वीक का देखा जाए तो माइनस में है minus three point twenty four percent.
तो अब बात करेंगे आ, क्या कुछ यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज देखने को हमें मिल रही है। ट्रेड वैल्यू की अगर बात करें तो दो करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू है। एस्टरडे की अगर बात करूँ तो एक करोड़ का ट्रेड वैल्यू और चौपन लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन वीक के एवरेज में दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू और पैंसठ लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है और वन मंथ के एवरेज में दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और एटी सेवन लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। सो अब बढ़ेंगे आगे और देखेंगे कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े जो कि इम्पोर्टेंट है। और मैंने बोला था कि कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में अगर देखा जाए तो एटी फोर परसेंट जो लोग हैं और बिल्कुल यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं और जो थ्री परसेंट लोग हैं वो यहाँ पर सेल के लिए कह रहे हैं और थर्टीन परसेंट जो लोग हैं वो यहाँ पर होल्ड के लिए कहा जा रहा है। तो होल्ड के लिए भी तेरह परसेंट लोगों का कहना है, सेल के लिए भी कहना है और एटी फोर परसेंट लोगों की ओर से बाय के लिए भी कहना है। बट गाइस डिपेंड करता है आपके ऊपर आपको क्या करना है। और रेवेन्यू देखें तो रेवेन्यू यहाँ पर गिरे भी हैं और बढ़े भी हैं। बट अगर देखा जाए तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू गिरे ही है, बट 2021 में ये रिकवरी करने की कोशिश कर रहे हैं। नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए तो 2017-18 में माइनस में था, 19-20 में पॉजिटिव था और 2021 में फिर से माइनस में आ गया। सो अब बात कर लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो promoters, F I S, D I S, public तीनों चारों की चारों इसमें हैं और 75 परसेंट की होल्डिंग यहाँ पर प्रमोटर्स की है, उनमें जेएम फाइनेंशियल और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है और पब्लिक होल्डिंग 22.88 परसेंट है। एफ I और डी I की होल्डिंग 1.39 परसेंट के आसपास की दिख जाएंगी। सो गाइस होल्डिंग्स भी दमदार है, काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो इसमें दमदार है। सो वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.